Welcome to the online class the Good Shepherd Education Centre अथवा आशा नेशनल इंग्लिश स्कूल से हिंदी की शिक्षिका मिसेस अग्निहोत्री। आज की क्लास कक्षा चार के विद्यार्थियों के लिए है। आज हम हिंदी प्रथम प्रश्न पत्र से पाठ दस से संबंधित उसके शब्दार्थ और एक्सरसाइज करेंगे। पिछले वीडियो में आपने इस पाठ को पढ़ा जो कि कैलाश मानसरोवर की यात्रा से संबंधित था। अब हम आज हम इस पाठ के एक्सरसाइज और शब्दार्थ करेंगे। सर्वप्रथम आप अपनी हिंदी फ़र्स्ट की कॉपी में डेट डालिए 26 अक्टूबर ट्वेंटी। ये आज का आपका होमवर्क है। आप अपनी हिंदी फ़र्स्ट की कॉपी में शब्दार्थ लिखिए। दल, समूह, विस्तृत, बड़ा, भव्य, सुंदर, विकट, कठिन, शीत, ठंड, संपन्न, पूरा, श्रृंखला, पंक्तियाँ, सरोवर, तालाब, लुप्त, गायब, असह्य, जिसे सहा न जा सके, अद्भुत, अनोखा, मोह लेना, आकर्षित करना, दर्शनीय, देखने योग्य, वृक्ष, पेड़, दृश्य, नज़ारा। ये आपका होमवर्क है जो आप अपनी हिंदी फ़र्स्ट की कॉपी में कर लीजिएगा। आपके पाठ से संबंधित एक्सरसाइज है। दिए गए शब्द खंड का मिलान कीजिए। आपके दो खंड बने हैं, आ और बा, जिसको आपको रेखा खींच के मिलान मिलान करना है। यात्री, दल, मान, सरोवर, जीवन, पद्धति, पर्वत, श्रृंखला, हरे भरे, सफ़ेद, चादर, आनंददायक। आपकी दूसरी एक्सरसाइज दी है। व्याकरण में जो शब्द किसी के नाम होते हैं उन्हें संज्ञा कहा जाता है। संज्ञा के तीन मुख्य भेद होते हैं। ये आपके संज्ञा के तीन भेद दिए गए हैं जिनके बारे में आपको बताया गया है। आपकी दूसरी तीसरी एक्सरसाइज है। पाठ में आए आठ संज्ञा शब्द तथा उसके भेदों के नाम लिखिए। आपको शब्द और संज्ञा के भेद लिखने हैं। आपका पहला शब्द कर्ण व्यक्तिवाचक, दल समूहवाचक, ऋषिकेश व्यक्तिवाचक। इसी तरह से आपको अपने पाठ से संबंधित अन्य शब्द ढूंढ के संज्ञा के भेद लिखने हैं। आपकी चौथी एक्सरसाइज है। नीचे दिए गए शब्दों में ता प्रत्यय जोड़कर भाववाचक संज्ञा बनाइए। पहला शब्द है आपका रमणीय और ता प्रत्यय जोड़ने से रमणीयता हो गया। शीतल, शीतलता, कठोरता, उत्सुकता, उज्ज्वलता, यानी कि सारे शब्दों में ता प्रत्यय जोड़कर आपके ये शब्द बनते हैं। आपकी अगली एक्सरसाइज है। नीचे दिए गए शब्दों का अपने शब्दों में वाक्य प्रयोग कीजिए। आपके ये पांच शब्द दिए गए हैं, मानसरोवर, संपन्न, अनुभव और दर्शनीय, जिसका आपको अपने वाक्यों में प्रयोग करना है और आप अपने पुस्तक से भी संबंधित वाक्य बना सकते हैं। जैसे मानसरोवर, नाहन में रेणुका का भव्य मानसरोवर दर्शनीय है। आपका दूसरा हमारा दल यात्रा संपन्न करके लौट आया। अनुभव, अन्य अनुभव के बारे में मैं फिर लिखूँगा। आपका अंतिम है दर्शनीय रेणु रेणु का मानसरोवर दर्शनीय है। ये आपके शब्दों से संबंधित वाक्य प्रयोग थे। नेक्स्ट वीडियो में हम आपको आपके पाठ से संबंधित क्वेश्चन आंसर कराएँगे, वन वर्ड क्वेश्चन आंसर कराएँगे और लॉन्ग क्वेश्चन आंसर कराएँगे। धन्यवाद।